सेर्च टायो दे लिटल बस आन यूटूब तुम यहां कोनी हेलो कोनी जीनी हाई गुड आप्टरनून वाँ कितना प्यारा है तुम कौन हो ओ ये प्यारा सा पपी कौंगी का बच्चा है वाँ इसलिए शकल भी मिलती है मिलती है ना मैं चाहती हूँ कोई ऐसा मिल जाए जो इस पपी का ध्यान रखे जो भी इस पपी को पालेगा किस्मत वाला होगा तो इस पपी को तुम ही क्यों नहीं पाल लेती जीनी मैं ऐसे पालू हाँ तुमने कौंगी का बहुत ध्यान रखा था इसलिए मुझे लगता है तुम इसे संभाल लोगी चीक है मैं कोशिश करती हूँ चलो हम दोस्ती कर ले पपी को लेकर जीनी चूचू टाउन में आ गई मिस्टर हब अज तो तुम बहुत खुश नजरा रही हो जीनी जी हाँ क्योंकि मेरे पास दुनिया का सबसे प्यारा पपी है ओ ओ ओ ओ ओ चलो अच्छा है मिस्टर हब क्या हम यहां इस पपी को रख सकते है क्या कहा पपी को यहां रखना है यहां एक डॉग को रखना तो बहुत मुश्किल होगा लेकिन क्यों क्योंकि यहां ऐसा करना मना है मना है अब मैं क्या करूँ बात पूरी हो गई हो तो तुम जाकर अराम कर लो ठीक है बाई बाई मिस्टर हब बाई बाई वाउ कितना प्यारा पपी है मुझे पता है मैं इसका अच्छे से ध्यान रख सकती हूँ लेकिन मिस्टर हब क्यों नहीं मान रहे याद आया, शायद मैंने स्टीम से सुना था कि मिस्टर हर्ब को डॉगी से डर लगता है सच में, मुझे बहुत दुख है, लेकिन तुम्हें ये पपी वापस करना पड़ेगा सच कह रहे हो मैं अपने प्यारी पपी को वापस कैसे करूँ मैं इसे सबसे छुपा कर पालूँगी क्या, तुम मेरे साथ घर चलोगे पपी शायदी काम कर जाए अगला दिन शुरू हो जुका है और जीनी अपने काम पर जाने वाली है मैं जल्दी वापस आजाओंगी यहीं इंतुसार करना शैतानी मत करना ओ लंज का टाइम हो गया खाना खा लेता हूँ यहावाज कैसी है बाग जा बाग जा केला चाहिए यह लो जी चेक करने के लिए शुक्रिया किसी ने अभी तक गुम हुए पपी के बारे में पूछताज भी नहीं की चलो अच्छा है अपने घर गया अगले दिन की शुरुवाद टहलने के लिए यह मौसम बहुत ही अच्छा है और और भग जाओ भग जाओ यहां से बार बार क्यों आ जाते हो तुम्हें फिर से भूख लगी है खाना बार मिल जाएगा तो अंदर नहीं आएगा तुम यहां बैट कर खाना चाहते हो शैतान पपी इसी यह जगा पसंद आ गई है धीरे धीरे मिस्टर हर्ब का डर दूर होने लगा बारिश बहुत तेज हो रही है प्यारे पपी तुम तो भीग गए टिटीपो टिटीपो मैंने तॉलिया कहां पर रख दिया मिल गया तो तुम्हें ठंड रख रही है अच्छा लोग पोंच दिया अच्छा ठीक है यह लो क्या कर रहे हो नीची उत्रो लगता है इसका कोई मालिक नहीं है इससे यहीं रख लेता हूँ मुझे याद आया जीनी यहां पर एक डॉप को रखना बहुत मुश्किल होगा परेशानी यह है कि मैं तो खुद जीनी को मना कर रहा था जीनी तुम आ गई तुम्हारा काम खत्म हो गया जी हां यह तो किसी पपी की आवास लगती है क्या हो रहा है जीनी ने आवास तो नहीं सुनी होगी अब मैं जा रही हूँ मिस्टर हब जल्दी जाओ और थोड़ा आराम कर लो कहीं पपी बाहर तो नहीं आ गया अच्छा मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ बहुत शैतान हो तुम जाना चाहते हो बाई बाई यहर रोज कहां जाता है आ गये तुम्हें टून रही थी कल मेरी छुट्टी है तो हम पूरा दिन खेलेंगे अगले दिन की शुरुवायत और मिस्टर हर परिशान है क्योंकि हर रोज आने वाला पपी आज नहीं आया आज वो आया क्यों नहीं कहीं उसके साथ कोई दुरभट्टा तो नहीं हो गई तुम फिर से खेलना चाहते हो जीनी जीनी जी मिस्टर हर क्या तो मुझे चूचू टाउन का चक्कर लगवा सकती हो मुझे कुछ धूंडना है जरूर मदद करके अच्छा लगेगा तन्यवार कोई बात नहीं मैं अभी नियंद्रन कक्ष की तरफ जा रही हूं अभी आती ह यहीं पर इंतिसार करना मिस्टर हर ओ जीनी बड़ी जल्दी आ गई जी तो बताएए आपको क्या डूना है ओ वाओ कुछ ऐसा है जो मेरे लिए कीमती है ठीक है जीनी की मदद से मिस्टर हर चूचू टाउन के कोने-कोने में तलाश करने लगे यहां पर भी नहीं है अरे हां हमने तुम्हारा कमरा तो देखा ही नहीं क्या मेरा कमरा जदी चलो क्या तो मुझे अपने कमरे में ले चलोगी ठीक है अरे नहीं क्या यहां भी नहीं है नहीं लगता यहां भी नहीं है तो फिर कहीं और देखना चाहिए ठीक है फस पई मैं शैतान पपी तुम यहां हो मेरे मेरे प्यारे बच्चे अजीब बात है आपको डॉगी से डर नहीं लगता मिस्टर हर्ब अशल में जिसे मैं ढूंड रहा था वो ये छोटा पपी है क्या इसका कोई मालिक नहीं है यहर रोज मेरे पास आ रहा था और हमारी दोस्ती हो गई मिस्टर हर्ब मुझे आपको एक बात बतानी है जीनी ने मिस्टर हर्ब को सारा सच बता दिया ओ ये बात है मुझे माफ करतीचे देखो जीनी कैसा रहेगा अगर हम मिलकर इस पपी की चूचू टाउन में देख भाल करें सच में मिस्टर हर्ब मुझे आएगा ये बताओ इसका नाम क्या रखें चीची कैसा रहेगा चीची अद ये हमारे शहर में रहेगा तो मिलता जुलता नाम रखना चाहिए चूचू से चीची चूचू टाउन का चीची बहुत प्यारा नाम है तुम्हारा काम खत्म हो गया? जी बिलकुल अच्छी खबर सुनो हमने तै किया है कि ये पपी चूचू टाउन में रहेगा इसका नाम है चीची वाँ बहुत बढ़िया चीची नाम भी बहुत प्यारा है अपसे हम सब अच्छे दोस्त है चीची हाँ अच्छे और पक्के दोस्त अब चूचू शेहर में एक नया दोस्त आ गया है तुम्हारा स्वागत है चीची जीनी ने बनाया एक नया दोस्त छोटी रेल गारियां हमेशा की तरहा आज भी बहुत काम कर रही है हम पहुंच गई वाँ छोड़ा सा पापी कितना प्यारा है अरे देखो कितना सुन्दर पापी कि अकेला यहां क्या कर रहा है शायद किसी का इंतजार कर रहा है चलने का समय हो गया बाई छोड़े पापी जीनी चूचू टाउन में वापस आ गई मैं आए हेलो जीनी आज का दिन अच्छा रहा हाँ मैंने अपने रूट पर आज एक छोड़े से पापी को देखा पापी देखा तुमने हाँ पर ऐसा लगा जैसे वो किसी को ढूण रहा हो शायद मालिक से बिछड गया हो अगर उसे उसका मालिक नहीं मिला तो उसे एनिमल पाउंड में भेज देंगे वो क्या होता है वहाँ पर लावारिश जानवरों को शरण दी जाती है ओ पेचारा अगला दिन शुरू हो गया और जीनी अपने काम पर जा रही है हेलो मिस्टर हाब ओ जीनी तुम्हारा सफर अच्छा रहे शुक्रिया बाद में मिलूंगे ठीक है अपना ख्याल दखना और जीनी कैसी हो हेलो गुड मॉर्निंग बेचारी जीनी कितनी धूल लग गई इस पर हेलो स्वागत है माफी चाहती हो दिन भर मिहनत करने के बाद जीनी चूचू टाउन आ रही है हेलो तुम अब तक यहीं हो कोई आत्री नहीं है मेरा काम खत्म हो गया इसलिए घर जा रही हूँ आज का दिन सबसे ज्यादा खराब रहा कुछ कहना है मैं तुम्हारे पीछे आऊ कहा जा रहा है ये वाव कितनी सुन्दर जगा है मैं यहां पहले कभी नहीं आई पापी तुम मुझे यहां खुश करने के लिए लेकर आए सुनो पापी कहां जोला गया ये पूलो का टाच बेहन लिया बारिश होने लगी चलती करो पापी अंदर आ जाओ आचा उपर ना सर्थी लग जाएगी पापी बारिश रुक के चलो अच्छा हुआ क्या बात है वाँ इंद्रदनुश कितना सुन्दर है जीनी और पापी बहुत अच्छे दोस्त बन गए और हर रोज जीनी अपने नए दोस्त से मिलने के लिए कंट्री स्टेशन जाने लेगी हेलो चुचे पापी ठूटलिया चिटीपो चिटीपो हाई दोस्तो हेलो कहा को चली आज तो चुट्टी है तुम्हारी हाँ जीनी तुम्हा रोज कहा जाती हो तुम मेरे साथ क्यों नहीं चलते देखना तुम्हा अच्छा लगेगा मेरे पीछे आओ ठीक है वाँ यह तो दुनिया का सबसे प्यारा पपी है कितनो प्यारा है हेना मुझे पता था तुम्हे जरूर पसंद आएगा लगता है पपी मुझे पसंद करता है अची बात है मुझे गर्म क्यों लग रहा है क्या क्या यह पपी को लगा तुम बातरूम हो क्या बातरूम कार्शम पपी के साथ हर रोज खेल पाएं लेकिन दोस्तों लगता है किसी का इंतजार कर रहा है जरूर कर रहा है शायद अपने मालिक का कर रहा हो ऐसा लगता है पपी को अलविदा कहने के बाद तीनों दोस्त वापस शहर की ओर चल पड़े हमादे इस्टर बढ़िया इसको देखो और मुझे बताओ कि क्या तुमने इस पपी को देखा है इसका मालिक इसे ठूंड रहा है यह ओ इसी पपी को तो हमने देखा था है ना तुमने इस पपी को पहले देखा है हाँ इसी को देखा था जीनी बताओ ना नहीं गलत कह रहे हूँ यह यह वो पपी नहीं है यह वो नहीं है मैं मात में मिलती हूँ जीनी अजीब बात है अगर पपी को मालिक में गया तो मैं उसे कभी नहीं मिल पाऊंगी ज़रा सुनिये क्या आपने ये पपी कहीं पर देखा है नहीं सॉरी क्या आप बता सकती है आपने इस पपी को कहीं आसपास देखा है ज़रूर इनका ही पपी होगा अब मैं क्या करूँ अरे देखो कितना सुंदर पपी यह अकेला यहां क्या कर रहा है जैट किसी का इंतजार कर रहा है पपी भी अपने मालिक को डून रहा था मुझे अपने दोस्त की मदद करनी होगी क्या आपने मेरे पपी को देखा है सर मैने देखा है मुझे पता है आपका पपी कहा है अभी आपको बहां लेके जा सकती हूँ सुच ले जाओगी तुम्हारा शुक्रिया सुनो पपी बहार आजा कहां चला गया यहां तो मेरा कॉंगी नहीं है सच कह रही हूँ यहीं था सुनो पपी को रहा वहां रुको रुक जाओ प्लीज प्लीज रुक जाओ वो पपी का मालिक है रुको वापस आओ रुक जाओ प्लीज वहीं पर रुक जाओ मेरी आवाज नहीं सुनी ओ कॉंगी हाँ हेलो जीनी हाँ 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 मुझे तुम्हारी मदद चाहिए एक ट्रुक एक पपी को पकड़ कर उस तरफ ले गया है क्या तुम उसे रुकवा दोगे प्लीज क्या ट्रुक एक पपी को ले गया हाँ उसनी सुचा होगा वो हमारा है लेकिन ऐसा नहीं है ये का मुझे पर छोड़ दो तुम उसे मेरे दोस्त को वापस लाना होगा जरा सुनिये प्लीज जरा रुकिये अँ हाँ मुझे उमीद है ट्रुक एक नहीं वापस ले आएगा काश ऐसा हियो आँ हाँ जीनी टायो क्या कॉंगी मिल गया मैंने कहा था न मैं लेकर आऊंगा पपी देखो कॉंगी मुझे तुम्हारी बहुत यादा रही थी मैंने तुम्हें हर जगा ढूंडा मिली गया जीनी टायो तुम दोनों का शुक्रिया कोई बात नहीं मदद करके अच्छा लगा एक नए दिन की शुरुवात होई और छोटी रेल गाड़ियां काम पर जाने के लिए तैयार हैं हाई जीनी काम पर जा रही हो बाद में मिलती हूं ये जीनी इतनी उदास क्यों है कोंगी की वज़े से अब वो उसे नहीं मिल पाएगी बेचारी जीनी कोंगी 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 तुमसे मिलने के जिद कर रहा था जीनी क्या सच में इसलिए हम टहलने के लिए हर रोज यहां आया करेंगे मुझे लगा था मैं फेर से नहीं मिल पाऊंगे कोंगी जीनी अब भी कोंगी से रोज मिल पाएगी कितनी अच्छी वात है ना मिस्टर हर्ब के लिए मुश्किल भरा दिन एक खुबसूरत सुभा की शुरुवात आज देखते हैं मिस्टर हर्ब क्या काम करते हैं लोकों की शिप्ट शुरू होने वाली है ठीक समय पर आये लोको हाई मिस्टर हर्ब गुड मार्निंग आज का तुम्हारा दिन अच्छा बीते लोको शुक्रिया लोटकर आपसे मिलता हूँ बाई ये तो बंदरदा जा रहा है ओ घलट डिपे लोको तुम घलट डिपे ले जा रहे हो लोको मेरी आवास नहीं सुन पाया कहीं ज्वादा दूर में निकल जाए अरे नहीं मेरी चाय ये ये क्या हो गया अरे मेरी केतली भी गई अब क्या करूँ पहले मुझे लोको से बात करनी चाहिए लोको लोको अईसा लगा मैंने कोई आवास सुनी अभी कान बज रहे होंगे लोको लोको ये क्या शायद मेरा माईख खराब हो गया हेलो मिस्टर हर्ब कौन आया है टीटी पो क्या बात है क्योंकि आज हमारी चुट्टी है डीजल जीनी और मैं बाहर घूमने जा रहे है घूमने? ठीक है जा मौच करो मुझे जाना होगा बाई मिस्टर हर्ब आज अजीब हरकते कर रहे है जदे चलू मिस्टर हर्ब क्या आप ठीक है कंट्रोल सेंटर का रेडियो खराब हो गया है इसलिए मैं बहुत परिशान हूँ क्या रेडियो? इसका मतलब आप बाहर काम करने वाली रेल से बात नहीं कर पाएंगे बिल्कुल ठीक मैं लोको को बताना चाहता था कि वो घलट डिब्बे ले जा रहा है लेकिन बता नहीं पाया ओ, क्यों ना मैं लोको को माल बूगी पहुँचा दू लेकिन तुम तो घूमने जा रहे हो न मैं कभी और चला जाओंगा आज यहीं रुक कर आपकी मदद करूँगा ठीक है, थैंक्यू ठीटीपो जी डीजल और जीनी को बता दू, मैं उनके साथ नहीं जा सकता रेडियो सिस्टम खराब हो गया है क्या सच में? बहुत बुरा हुआ मैंने सोचा है, आज मैं मिस्टर हर्ब की मदद करूँगा तुम दोनों मेरे बिना चले जाओ ठीक है तो ठीक है फिर ठीक है, बात में मिलते हैं ठीक है जी सिल, तुम भी मिस्टर हर्ब की मदद करना चाहते हो ठीक है, चलो चलते हैं फिर Mr. Hub बोलो, क्या बात है? टीची पो ने बताया क्या हुआ हमने सुना आपका रेडियो खराब हो गया ठीक सुना, टीओ कुछ पार्ट्स लेने गया है इसलिए ठीक होने में समय लगेगा, बड़ी मुश्किल है क्या हम भी आपकी मदद कर सकते हैं? अभी अभी मुझे खबर मिली है कि सिंग सिंग चुराहे की बीच में खराब हो गई है वो चल नहीं पा रही? मुसीबत ये है कि फिक्स और लिफ्ट कहीं और हैं और सिंग सिंग की मदद के लिए नहीं पहुँच सकते इसलिए परेशान हूँ चिंता छोड़िये मैं सिंग सिंग को खीच कर प्रड़क्शन प्लांट ले जाओंगी तुम ये कर दोगी? जरूर मैं जल्दी वापस आती हूँ ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर हर्ब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मैं भी मदद करना चाहता हूँ यहीं इंतजार करो डीजल जी कै डीजल जी मैनी और बढ़नी बंदरगाह में हैं क्या तुम उन्हे कुछ माल बोगी पहुँचा दोगे? जरूर समझे काम होगे आपका जैसे ही लोको काम पर पहुँचा उसे पता चला कि वो गरत माल बोगी ले आया है लोको हम इन बोगियों में सामान नहीं रख सकते आप मुझे थोड़ा सा वक दीजिए प्लीज मैं अभी मिस्टर हर्ब से बात करता हूँ ठीक है मिस्टर हर्ब सुनिए मिस्टर हर्ब मिस्टर हर्ब वो जवाब क्यों नहीं दे रहा है अब लोको ओ लोको टीटी पो मैं तुम्हारे लिए ठीक माल बोगी ले आया सच में और शुक्रिया तुम्हें किस ने बताया कि मुझे चाहिए मुझे मिस्टर हर्ब ने बताया उन्होंने बताया मैंने उन्हें फोन किया वो जवाब क्यों ने दे रहे कंट्रोल सेंटर का रेडियो खराब हो गया इसलिए मैं उनकी मदद कर रहा हूँ उनकी मदद? जब मेरा काम पूरा हो जाएगा तो मैं भी उनकी मदद करूँगा हाँ ये अच्छा रहेगा चिचीपो चिचीपो उन्हों तुमात बहुत देरी से पहुचेगा सिंग सिंग ओ हाई जीनी एक मिनिट रुको मैं तुमारी मदद करती हूँ ओ शुक्रिया सिंग सिंग को अपने साथ जोड़कर जीनी उसे ठीक कराने ले जा रही है सच में? हाँ, रेटियो खराब है मिस्टर होब विक्स से बात नहीं कर पा रहे थे तो मैं आ गई तो मैं भी मदद करूँगी चेकप के बाद में सीधा मिस्टर होब के पास जाऊंगी अच्छी बात है डीजल, मैंनी और बर्नी के लिए माल बोगियां लेकर बंदर का पहुँच गया है क्रेणी हो, हेई डीजल तुमने मैंनी और बर्नी को देखा है क्या? शायद मैंने उन्हें शहर वापिस जाते देखा है शहर चले गए हमने एक दुसरे को देखा नहीं होगा बहुत बुरा हुआ चूचू शहर में सारी गलबल मेरी वज़े से हुई है मैं ऐसा नहीं होने दूँगा मैं सब ठीक कर दूँगा मैंनी और बर्नी का सामान डीजल लेकर जा रहा है मिस्टर हर्ब ओ ट्यो देरी के लिए माफी कोई बात नहीं लगता है से ठीक करने में थोड़ा वक्त लगेगा कोई दिक्कत तो नहीं अब तक तो सब ठीक ही चल रहा है चोटी रेल गाड़ियां मदद कर रही है यह तो अच्छा है पत्ति पर चटाने गिर गई है और एरिक इसी रूट पर गया है अगर उससे जल्दी नहीं बता पाया है तो हाथसा हो सकता है हाथसा? इसे टाल नहीं सकते मुझे खुच जाकर उसे बताना होगा ठीयो, तुम मैं ठीक करो, मैं आता हूँ ठीक है, मैं ठीक कर दूँ गा मैं तुम्हारा स्कूटर ले जाऊँ मेरा स्कूटर? ठैंक्स एरिक को हाथसे से बचाने के लिए मिस्टर हर्ब तीजी से जा रहे है ठोला सा और आगे जाना है एरिक एरिक ये स्कूटर की रफ़तार क्यों कम हो गई ये क्या, पेट्रोल खत्म हो गया क्या रुको, एरिक, इस रूप पर खत्रा है एरिक कितना अच्छा मौसम है एरिक मिस्टर हर्ब, क्या कोई दिक्कत है? एरिक के, रास्ते पर चट्ठाने गिरी हुई है मुझे उस रोकना है क्या तुम मुझे ले चलोगे? क्यों रही, जल्दी बैठी आप एरिक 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 लगता है इतनी दूर से एरिक तक आवाज दही पहुच रहे और हम क्या कर सकते हैं, थुलद जल्दी चलो कोशिश करती हो उसके नजदीक पहुचने की एरिक मैं क्या करो स्टेशन आ गया अब अगले स्टेशन की तरफ चल रहे हैं हम रुको रुक जाओ एरिक मिस्टर हर्ब, आप यहां क्या कर रहे हैं मैं तुम्हें कुछ बताने आया हूँ अगले स्टेशन के राश्ते में पट्री पर कुछ बढ़ी-बड़ी चट्टाने गिर गयी है इसलिए तुम्हें दूसरे रास्ते से जाना होगा बताने के लिए शुक्रिया लेकिन मिस्टर हर्ब आप इतनी दूर क्यों आये आप ये तो मुझे रेडियो पर भी बता सकते थे ये मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा एरेक यात्री तुम्हारा इंतिजार कर रहे हैं तुम्हें अब जाना चाहिए ठीक है शहर आकर मिलूँगा ठीक है शुक्र है मिस्टर हर्ब के छोटे साथ ही वापस शहर आ रही है जीनी डीजल टीचीपो बाहर जाकर खूब मस्ती की तुमने हमने सोचा कि हम भी नहीं जाएंगे यहीं रुक कर मिस्टर हर्ब की मदद की अच्छा किया मुझे पता नहीं था मिस्टर हर्ब के पास इतनी सारी जिम्मेदारिया है मुझे भी नहीं पता था हैरानी की बात है कि वो इतने सारे काम हर रोज अकेले करते हैं सची कहा टीटीबो, चीनी, टीजल मिस्टर हव क्या रेडियो ठीक हो गया ठीक हो गया ये तो बहुत अच्छा हुआ सुनो तुम सब का शुक्रिया तुम्हारी वज़े से मैं अपना काम कर पाया तुम सबने आज मेरी बड़ी मदद की मैंने हमेशा तुम्हें छोटा बच्चा समझा लेकिन आज नहीं हमने कमाल का काम किया जब भी आपको मदद चाहिए हो हमें बता तीजे मिस्टर हव आप विश्वास कर सकते हैं हमेशा हाजिर रहेंगे आपके तीन चैतान ठीक है छोटी रेल गाडियां पूरा दिन मिस्टर हव की मदद करने में लगी रही तुम सबने बहुत अच्छा किया शाबाश